हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं आपका दोस्त रंजन। मैं आज आपको दिखाऊंगा कि MAHINDRA NAAVISTAR का BS4 का injector है, 0445120421 नंबर का injector है। इसमें कस्टमर का कंप्लेन है कि जो कंप्रेसर है ब्लॉक में जो Compressorleekej हो रहा है नोजल से, तो क्या फॉल्ट है वो मैं दिखाऊंगा, ठीक है, क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए फ्रेंड, ये NAAVISTAR का injector आया है मेरे पास। ये देखिए BS4 का है। ये देखिए 0445120421 का injector है। ये कस्टमर का कंप्लेन है कि मेरा ब्लॉक से कंप्रेसर injector से Compressorleekej हो रहा है, गैस मार रहा है। तो गैस मार रहा है तो इसका क्या कारण हो सकता है। ऐसा हमारे को जैसे BS2 BS3 injector में नीचे का जो वाशर है वो वाशर बराबर नहीं बैठता तो लीकेज मारता फ्रेंड्स। और ये ओरिंग थोड़ा दब गया तो गैस वैस मार सकता है, ऐसा कंप्रेसर मार सकता है। कि कनेक्टर बराबर नहीं बैठेगा तो मारता था B S, BS2 BS3 में। तो BS4 में भी अपने को ऐसा ही लगा कि नहीं ये कनेक्टर नहीं बैठा होगा कि ओरिंग और वाशर नहीं बैठा होगा करके मार रहा होगा। और इसका कस्टमर का ही बोलना था कि मेरे को वाशर दे दो और ओरिंग दे दो, मैं injector लेके चले जाऊंगा, लगा दूंगा बोल रहे थे। तो हमारे को लगा कि एक बार मशीन पे टेस्ट कर लेंगे क्या कारण हो सकता है। तो इसका वाशर भी देखिए, वाशर नहीं रहेगा भी तो कंप्रेसर अगर बराबर नहीं बैठेगा सीट में तो Compressorleekej मार सकता, ऊपर से गैस मारेगा फ्रेंड्स, ठीक है। और वो कैप वैप क्रैक रहा भी तो हो तो होता है। ओरिंग तो हमारा सब सही भी था, वाशर भी मतलब अच्छा ही था, लेकिन कनेक्टर, कनेक्टर भी पूरा न्यू थे फ्रेंड्स। तो हमारे को डाउट लगा कि मतलब ये सब तो ठीक दिख रहा, तो कंप्रेसर क्यों लीकेज हो रहा। ये चेक करने के लिए हम एक बार मशीन पे लगाएंगे करके ऐसा डिसाइड किया। तो मशीन पे लगाएंगे करके डिसाइड किए, तो अभी मशीन पे लगाते। लेकिन BS2 BS3 में फ्रेंड्स अगर नोजल वाशर जो 1.5 एम एम का कि 2 एम एम का जो वाशर नीचे लगाते वो अगर बराबर सीट में नहीं बैठता तो कंप्रेसर, Compressorleekej मारता है। ये तो सभी भाई को मालूम ही होगा। तो वही दिमाग इसमें BS4 में भी सोच रहे थे, तो कस्टमर को वाशर दे के भेज दे रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं करने का फ्रेंड्स। मैं दिखाऊंगा क्यों नहीं करना है वो दिखाऊंगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं VL में आ गया हूँ, स्टार्ट करता हूँ इसको। स्टार्ट करके इसका फ्यूल बाहर निकालता हूँ। ये देखिए फ्यूल बाहर निकाल दिया हूँ। अगर साफ डीजल आ रहा था आप तुरंत स्टॉप कर सकते हो उसको। फिर इधर राइट में लगा लेने का मेन में। फिर ये पहले हम लीक टेस्ट चेक करेंगे, रिटर्न आएगा, रिटर्न फिर VL में जो गए थे वो रिटर्न आ जाने का। फिर कंटिन्यू करके लीक टेस्ट स्टार्ट करेंगे। लीक टेस्ट में स्टार्ट करेंगे। लीक टेस्ट में ये चैम्बर नहीं रहेगा फ्रेंड्स, इसको रिमूव कर लेंगे। रिमूव करके ही रीडिंग लेना है, ठीक है, क्योंकि वो नोजल ड्रॉप है कि धार मार रहा है वो पता चलता है प्रेशर जब बनेगा।
तो उसको मैं रिमूव कर देता हूँ। रिमूव करके फिर फ्रेंड स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए स्टार्ट कर दिया तो क्या हो रहा है, लीक्स टेस्ट में इधर से बिल्कुल डीजल फ्यूल आना नहीं चाहिए, लेकिन वो इतना स्पीड से इतने मात्रा में इतने क्वांटिटी में आ रहा है तो वो तो गैस मारेगा ही फ्रेंड्स। जब वो इतने मात्रा में अगर फ्यूल आएगा वो तो रास्ता देखेगा ही। और BS4 में ख़ास करके क्योंकि सोलह सौ सत्रह सौ बार में ऑपरेट होता ना, इसीलिए बहुत ज़्यादा बहुत क्वांटिटी में फ्यूल आता करके वो तो जगह ढूंढेगा, मतलब किधर निकलेगा करके, जिधर जगह मिलेगा उसको ज़बरदस्ती वो निकल जाएगा। तो इसीलिए वो वाशर से वाशर भी रुक नहीं पा रहा है, इतना फ्यूल है, लीकेज है कि वो पूरा बाहर निकल जाता है, रिंग से भी बाहर निकल जाता है फ्रेंड्स। इसीलिए वो कस्टमर को लगा कि मेरा यहाँ से गैस मार रहा, मेरे को रिंग दे दो और वाशर दे दो, बंद हो जाएगा। लेकिन वो B S two B S three गाड़ी में अगर वाशर बराबर सीट में नहीं बैठता तो दूसरा वाशर डाल के अपन बंद कर सकते थे कि ऊपर से जो क्लाम्प में टाइट होता है फ्रेंड्स, वो क्लाम्प व्लाम्प कभी ढीला हो गया तो भी गैस मारता, कंप्रेसर मारता है, तो वो कंडीशन में हम क्लाम्प टाइट करके भी बंद कर देते थे। लेकिन BS4 में ऐसा नहीं है, ये बहुत हाई प्रेशर में ऑपरेट होता है फ्रेंड्स। तो इसके लिए आप वाशर तो वाशर तो अगर बराबर बैठेगा नहीं तो लीक तो मारेगा ही, लेकिन एक बार मशीन में टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ठीक है। ऐसा अगर फॉल्ट रहता फ्रेंड्स डायरेक्ट हो जाता तो गाड़ी में बहुत ज़्यादा Black Smok भी मारता और गाड़ी नकिंग भी करता, साउंड भी मारता, टक टक मिस फायरिंग करता। लेकिन कस्टमर को ऐसा कुछ फॉल्ट नहीं था, सिर्फ मैं बोल रहा थे बोल रहे थे कि मेरा सिर्फ कंप्रेसर गैस मार रहा है ब्लॉक से, injector से। बाकी ये फॉल्ट भी आता, कोई कोई injector अगर ऐसा डायरेक्ट हो गया है तो Black Smok भी मारता, साउंड बराबर इंजन का नहीं रहता, नकिंग करता, टक टक साउंड मारता है, ठीक है। तो ये फॉल्ट के लिए अभी मतलब क्यों फॉल्ट आ रहा है इसको खोल के देखते पहले, आपको भी ऐसा कभी फॉल्ट आ जाएगा फ्रेंड्स, इसलिए चेक करना मशीन में बहुत ज़रूरी है। आप ऐसे डायरेक्ट वाशर और रिंग चेंज करके कस्टमर को नहीं देना है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आपको इसको कभी ऐसा नहीं करना। मैं अभी खोल के खोल के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए खोल दिया हूँ नोजल, नोजल का नीडल पूरा जाम हो गया है, ये देखिए पूरा काला काला रस्टेड हो गया, पकड़ लिया उसके अंदर। तो उसको ठोक के थोड़ा बाहर निकलता हूँ, निकलता कि नहीं, शायद निकल जाएगा फ्रेंड्स। ये देखिए मैं अकेले वीडियो कर रहा हूँ तो निकलने में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा। तो इसको अभी नोजल को तो अल्ट्रासोनिक करके क्लीन कर लेंगे फ्रेंड्स, लेकिन इसका स्पिंडल अगर जाम होगा तो स्पिंडल डालना पड़ेगा, ठीक है। ये नोजल पकड़ लिया करके वो डायरेक्ट स्प्रे मारा, लीक टेस्ट में ड्रॉप नहीं होना कि डीजल स्प्रे नहीं मारना था, लेकिन ये इतना बहुत ज़्यादा मार रहा है।
तो अभी स्पिंडल खोलेंगे फ्रेंड्स। स्पिंडल भी कभी कभी जाम होने से भी वो ऐसा डायरेक्ट हो जाता है, नोजल सही रहता है। ये नोजल का नीडल देखिए फ्रेंड्स, पूरा ब्लैक हो चुका है। तो ये अल्ट्रासोनिक कर लेंगे, अल्ट्रासोनिक में साफ हो जाता है। और bs4 nozzle को ग्रैंड ब्रांड नहीं करने का फ्रेंड्स, सिर्फ अल्ट्रासोनिक करो और लगा दो, ठीक है। अभी इसका स्पिंडल निकाल के दिखाता हूँ वो जाम है कि क्या कैसा है। लेकिन लेकिन ये मैग्नेट असेंबली सोलनाइट जो सोलनाइट स्विच जो खोलने से पहले आप पोजीशन देख लेने का। इसका जो स्क्रू है ये होल के बराबर आता है, लाइन में आना चाहिए। लेकिन अपना सिग्ना का 369 injector का वो दूसरे साइड रहता है फ्रेंड्स, उसका सॉकेट लाइन में रहता है। तो कोई भी injector आप खोलो लेकिन पोजीशन देख लेने का। ये देखिए स्पिंडल खोल दिया तो स्पिंडल भी जाम है, इसमें ये नंबर का स्पिंडल लगेगा eight zero six F double zero R J zero two eight zero six का स्पिंडल लगेगा। ये मैं लगाता हूँ, लगा के फिर मशीन पे आपको दिखाऊंगा फ्रेंड्स, मतलब प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ कि नहीं। ये देखिए फ्रेंड, मैं नोजल क्लीन कर लिया हूँ अल्ट्रासोनिक में और नया स्पिंडल डाल के मशीन पे लगाया हूँ। अभी स्टार्ट करूँगा मशीन में, स्टार्ट करके दिखाता हूँ मतलब वो प्रॉब्लम अपना सॉर्ट आउट हुआ कि नहीं, प्रॉब्लम निकला कि नहीं, वो चेक करेंगे। उसके लिए लीक्स टेस्ट पहले चेक करेंगे। ये देखिए लीक्स टेस्ट में आ गया हूँ। तो पहले ढक्कन लगा देंगे, बिना ढक्कन के अपना 205 स्टार्ट नहीं कर सकते, ठीक है। अभी स्टार्ट करेंगे फ्रेंड्स, स्टार्ट करता हूँ इसको। लीक्स टेस्ट में अपना नोजल के सामने से ड्रॉपिंग नहीं होना है कि कोई भी डीजल एक बूंद भी नहीं निकलना चाहिए। पहले तो अपना पूरा धारी लग रहा था, तो स्टार्ट करके देखेंगे। स्टार्ट कर दिया हूँ मैं फ्रेंड्स, ये प्रेशर बढ़ रहा है। ये 160 एम पी ए में दिया, बार में कन्वर्ट करेंगे तो 160 से 1600 हो जाता है, 1600 बार में वो ऑपरेट होगा फ्रेंड्स, ठीक है। इतना हाई प्रेशर में ऑपरेट हो रहा है तो फिर भी इधर से मुझे डीजल नहीं आ रहा। अभी देखिए, पहले तो बहुत ज़्यादा में आ रहा था, तो अभी बिल्कुल नहीं आ रहा। तो अपना प्रॉब्लम निकल चुका है, ठीक है। और कस्टमर का कंप्लेन था सिर्फ गैस मार रहा करके, लेकिन ऐसा प्रॉब्लम रहा तो गाड़ी में और भी प्रॉब्लम रहता फ्रेंड्स, वो मैं आपको बता चुका हूँ। और crin injector का जो भी injector है फ्रेंड्स, crin 120 सीरीज़ का, वो कैसे फिट करना है टर्मिनेशन के साथ और कैसे टेस्ट करना है, वो मेरे चैनल में वीडियो है, वो आप जाके चैनल में जाके देख सकते फ्रेंड्स, ठीक है। और आपको भी ऐसा कभी फॉल्ट आया तो आप ऐसा डायरेक्ट कस्टमर को वाशर और ओरिंग दे के नोजल उनके हैंड में नहीं देना है, ठीक है। मशीन पे टेस्ट कर, कर लेने का ज़रूरी, क्योंकि इसका bs4 का बहुत हाई प्रेशर में ऑपरेट होता है, तो मशीन में टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। और मेरे वीडियो में कुछ नॉलेजफुल हुआ तो सब्सक्राइब कर लेंगे। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।